थोड़ा सा क्योंकि ये बूट करने टाइम ले रहा है। हेलो फ्रेंड्स, और स्वागत है सभी का MD TECH INDIA एक और नए वीडियो में। और फाइनली जो है Poco X2 में जो है MIUI 12.5 का अपडेट आ चुका है और ये सभी यूज़र्स के लिए आ गया है। और ये फेज फेज में रोल हो रहा है, तो आप हो सकता है कि आप लोग को नहीं मिला हो, कुछ यूज़र्स को नहीं मिला हो, बट अगर आप लोग को नहीं मिला हो तो आप मैं लिंक नीचे में दे दूँगा, उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें जो MIUI version है वो है 12.5.1 का, का स्टेबल वर्जन है। और इसमें व्हाट्स न्यू में अगर देखेंगे कि इसमें क्या क्या है, तो इसमें आपको जो है इसमें देख सकते हैं, इसमें आपको नया रिस्पॉन्स गेस्चर मिल जाता है, फिर कस्टम एडजस्टमेंट है, फिर आपका नोट्स ऐप में कुछ कुछ और फीचर्स ऐड किए गए हैं, तो वो सब चीज़ हम लोग एक करके देखेंगे। बट उससे पहले इसका कुछ स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं कि क्या अपडेट्स आया है। तो ऑल स्पेक्स में चलते हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें आपको जो एंड्रॉयड का 11 वर्जन है और इसमें जो सिक्योरिटी पैच है वो आपका फर्स्ट जून का दे दिया गया है। और इसमें जो 12.5 का वर्जन है वो है 12.5.1.0 और इसका कोड है R G H I N X M, यानी ये इंडियन वर्जन के लिए ही है। तो अब चलते हैं कि देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या जो है वो फीचर्स दिया, क्या-क्या लेआउट दिया गया है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, अगर मैं मैं वॉल्यूम को प्रेस करता हूँ तो इसका पूरा एक डिफरेंट लुक दे दिया गया है। जैसे ये आपको पूरा वॉल्यूम का लुक अलग चेंज कर दिया गया है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन जो सेट है कंट्रोल सेंटर में, वो आपको यहाँ पर कुछ स्मार्ट डिवाइसेस दिए हुए हैं। अभी क्या है वो थोड़ा सा मैं चेक करके थोड़ा सा आपको बताऊंगा बाद में। और फिर यहाँ पर जो आपका लेआउट है वो थोड़ा सा चेंज किया गया है, बहुत सारे जो ऑप्शन है उसका लेआउट थोड़ा चेंज कर दिया गया है। जैसे अगर आप साउंड एंड वाइब्रेशन में जाते हैं तो यहाँ पर कुछ लेआउट जो है वो थोड़ा चेंज कर दिया। जो यहाँ पर चार ऑप्शन आता था, अब यहाँ पर तीन ही ऑप्शन कल दिख रहा है। थोड़ा कैमरा का फोकस ख़राब हो रहा है। और, और अगर आप साथ में देखेंगे तो इसमें नोटिफिकेशन का देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन का जो लेआउट है थोड़ा चेंज कर दिया गया। जो भी नोटिफिकेशन आता है उसका लेआउट जो है थोड़ा चेंज कर दिया गया है। और ज़्यादा कुछ खास अपडेट आया नहीं है, यानी थोड़ा छोटा मोटा जो भी बग्स थे वो सबको ठीक किया गया है। कैमरा भी अभी मैं उतना से यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ा सा मैं कैमरा यूज़ करके देख रहा था तो कैमरा का क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव कर दिया गया है, या फिर कहिए जैसा ओरिजिनल क्वालिटी था। एक मिनट, इसका फोकस था। और इसमें आप लोगों को मैं बता दूं कि इसमें जो है बहुत सारा जो है साउंड ऐड किए है, जैसे लॉक स्क्रीन का साउंड ऐड किया हुआ है, या फिर आपका चार्जिंग साउंड है, या एनिमेशन साउंड है, बूट एनिमेशन साउंड है। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ।
और उसके बाद फिर स्क्रीनशॉट का भी साउंड है, तो देख सकते हैं, फिर से मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। तो साउंड्स तो है, बट वही है कि बहुत धीमा साउंड्स है, तो वो ठीक है, ज़्यादा हेवी साउंड भी नहीं है, ज़्यादा लाउड साउंड भी नहीं है। और साथ ही साथ इसमें एक नया बूट एनिमेशन भी आया है, तो वो दिखाता हूँ। तो इसके लिए मैं डिवाइस के बाद रिबूट कर देता हूँ। तो अभी हम लोग जो डिवाइस है वो ऑन हो रहा है और थोड़ा सा ऑन हो जाता है और देखते हैं, फिर दिखाता हूँ आपको। थोड़ा सा क्योंकि ये बूट करने टाइम ले रहा है। तो ये था इसका एनिमेशन जो कि मैं बता था, जो नया एनिमेशन आया है, बूट एनिमेशन आया है। और फिर जैसे ही फ़ोन को मैं अनलॉक करता हूँ तो यहीं पर से आपको जो है ये कंट्रोल सेंटर आ जाता है। बट ये जो है तो ये अभी भी थोड़ा सा एक बग ये अभी भी आ रहा है कि जो ओवरलैप कर जाता था। और कंट्रोल सेंटर पे भी, यानी अगर आपका स्क्रीन लॉक्ड है तो वहाँ से भी आप कंट्रोल सेंटर को एक्सेस कर सकते हैं, जो पहले आप एक्सेस नहीं कर पाते थे। और आप चाहे तो आप इसको सेटिंग्स को जो है इसको बंद भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग को जाना होगा नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्मार्ट होम है, तो इसमें आपको देख सकते हैं एंड्रॉयड आर रजिस्टर है, या फिर अगर मैं गूगल होम जब इसे कनेक्ट करूँगा तो उससे मैं यहाँ पे गूगल होम का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो ये पहले एंड्रॉयड आर रजिस्टर देखते हैं क्या है, तो उसके लिए देखिए मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्मार्ट डिवाइसेस है। अब ये क्या है, इसका फीचर्स क्या है, ये कैट कंट्रोल जो है इसका क्या फीचर है, वो भी मैं थोड़ा सा पूरा एक्सपेरिमेंट करके यानी चेक करके बता दूँगा। और उसके बाद फिर आप देख सकते हैं कि आप आइटम जो है क्या क्या शो कर करेगा। तो आप यहाँ से कुछ भी चेंज ऑफ ऑफ ऑन कर सकते हैं, जैसे स्मार्ट होम कंट्रोल सेंटर। अगर आप चाहते हैं कि कंट्रोल सेंटर या नोटिफिकेशन आपका लॉक स्क्रीन पर नहीं आए, यानी स्वाइप करने का नहीं है, तो आप इसको यहाँ से डिसेबल कर दीजिएगा। और जैसे ही डिसेबल कीजिएगा, अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक मिनट, ये देख सकते हैं यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर नहीं आ रहा है, बट आपका जो नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा। और इसके अलावा कुछ थोड़े और छोटे मोटे अपडेट्स आए हैं, आई मीन कुछ चेंजिंग, कुछ बग्स इंप्रूव किए गए हैं, कुछ छोटे मोटे चेंजेस और किए गए हैं। तो वो सब का मैं एक पूरा डिटेल वीडियो बना दूँगा कि इसमें क्या क्या चेंजेस हुए हैं, क्या क्या चेंजेस नहीं हुए हैं। तो उन सब के लिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। और फिर मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी और बाय बाय।